नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel pfp में। Nifty 50 का टेक्निकल व्यू देखने वाले हैं, वीकली एनालिसिस करेंगे, सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस को जानेंगे और साथ ही साथ ऐसी सिचुएशन में investors को क्या करना चाहिए इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो सबसे पहले Nifty 50 के पी रेशियो के बारे में बात करते हैं तो आप देख पाएंगे 11 सितंबर 2020 यानी कि कल के दिन फ्राइडे के दिन यहाँ पर हमें जो पी रेशियो देखने को मिला था 32.86 देखने को मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर 33 का पी रेशियो दिखाई देता है। तो यहाँ पर मार्केट में करेक्शन देखने को मिल रहा है, उसके बावजूद पी रेशियो में करेक्शन देखने को नहीं मिल रहा है। अभी भी मार्केट हमें ओवर वैल्यूड सिचुएशन में ही दिखाई देती है। अगर बात करें यहाँ पर F I I D I I के एक्टिविटीज़ के बारे में तो आप देख पाएंगे कि मंथ टिल डेट तक यहाँ पर एफ आई आईज़ ने 400 करोड़ के आसपास का माल बेचा है और यहाँ पर डी आई आईज़ ने 3000 से भी ज़्यादा करोड़ का माल यहाँ पर बेचा है। तो यहाँ पर फिलहाल एफ आई आई और डी आई आई दोनों ही सितंबर मंथ में तो हमें यहाँ पर नेट सेलर ही दिखाई दे रहे हैं। अगर बात करें यहाँ पर डाउ जोन्स के बारे में तो आप देख पाएंगे डाउ जोन्स में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी बढ़ती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, उसके बाद यहाँ पर 200 पॉइंट की तेज़ी थी, लेकिन वो 200 पॉइंट की तेज़ी यहाँ पर ठंडी होती हुई नजर आई और वापस यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिली। 300 पॉइंट के आसपास की गिरावट हो गई थी इंट्राडे हाई से, लेकिन उसके बाद वापस रिकवरी देखने को मिली। यहाँ पर मार्केट ऊपर जाता हुआ नजर आता, फिर से यहाँ पर क्लोजिंग हमें नीचे होती हुई नजर आई थी। तो यहाँ पर एट लास्ट 130 पॉइंट के आसपास की तेज़ी हमें देखने को मिली एक ही दिन में। अगर बात करें पाँच दिन के बारे में तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कितनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर बात करें यहाँ पर वन मंथ के सिचुएशन के बारे में तो आप देख पाएंगे वन मंथ में भी हमें यहाँ पर डाउ जोन्स रेड दिखाई दे रहा है, यानी कि जो ऊपर का हाई बना था उससे नीचे ही यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है और जो ओपनिंग हुई थी इस मंथ की उससे भी ज़्यादा नीचे हमें यहाँ पर फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। सिक्स मंथ के बारे में बात करें तो ऑफकोर्स रिकवरी यहाँ पर देखने को मिल रही है। ईयर टिल डेट के बारे में बात करें तो यहाँ पर डाउ जोन्स ऊपर निकल चुका था, पूरी रिकवरी दे चुका था, लेकिन उसके बाद यहाँ पर डाउ जोन्स में भी हमें गिरावट देखने को मिल रही है और इसी के कारण हमें यहाँ पर हमारे इंडियन मार्केट्स में भी गिरावट देखने को मिली है। तो इसका रीज़न है कि यहाँ पर फिलहाल पोल कंडक्ट किए गए थे और जिससे पता चलता था कि डोनाल्ड ट्रंप साहब यहाँ पर हारने वाले हैं और जो बिडेन यहाँ पर इलेक्शन जीत जाएंगे, ऐसा यहाँ पर सिचुएशन बनती हुई नजर आ रही थी। और इसी की वजह से हमें यहाँ पर भारी सेल ऑफ देखने को मिला, स्पेशली नैस्डैक में बहुत गिरावट देखने को मिली। जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्टॉक थे वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सेल ऑफ देखने को मिला, तो डाउ जोन्स भी नीचे आता हुआ नजर आया था। और यहाँ पर आपको तो पता ही है, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कह दिया कि अगर मैं यहाँ पर इलेक्शन नहीं जीतता तो मार्केट में भयंकर क्रैश हमें देखने को मिल जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में पोल कंडक्ट होता है और वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप साहब हारते हुए नजर आते हैं, तो यहाँ पर ऑफकोर्स हमें stock market में करेक्शन तो देखने को मिलने ही वाला है। तो अब हमारे चलते हैं Nifty 50 में क्या चल रहा है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं रिकवरी तो हमें शानदार देखने को मिल रही है। यहाँ पर Nifty 50 में बहुत ज़्यादा Nifty 50 ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ पर Nifty 50 का जो हमें सपोर्ट दिखाई दे रहा है वो है यहाँ पर इसका 20 डेज़ का ईएमए। बार बार Nifty 50 उसी लेवल के आसपास सपोर्ट लेता है और वापस हमें वहीं से तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आती है, लेकिन फिलहाल वो सपोर्ट टूटता हुआ नजर आया था और यहाँ पर काफ़ी दिनों तक Nifty 50 उसके नीचे ही ट्रेड कर रहा था। चार दिनों तक Nifty 50 उसके नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन फिलहाल Nifty 50 उसके जो सपोर्ट है ट्वेंटी डेज़ का ईएमए उससे ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें फ्राइडे के यहाँ पर कैंडल के बारे में तो आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कम मूवमेंट हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर ओपनिंग हुई, उसके बाद हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, लेकिन वो गिरावट कवर हो गई। उसके बाद हमें तेज़ी देखने को मिली, लेकिन तेज़ी भी ठंडी पड़ गई और ओपनिंग से जस्ट ऊपर ही हमें यहाँ पर क्लोजिंग भी देखने को मिल रही है। तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कम हमें यहाँ पर जो सिचुएशन है देखने को मिल रही थी, काफ़ी ज़्यादा कम यहाँ पर हमें कैंडल यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है, छोटी कैंडल बनती हुई नजर आ रही है, मूवमेंट काफ़ी कम हो चुका है, यहाँ पर वॉलेटिलिटी हमें बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब देख पाएंगे कैसी सिचुएशन थी जब इंडो चाइना का वॉर वाला हमें सिचुएशन देखने को मिला तो बड़ी रेड कैंडल देखने को मिली। उसके तीन दिन भी यहाँ पर उसके अगले तीन दिन भी ज़्यादा कोई हमें तेज़ी देखने को नहीं मिली थी और बाद में गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली डाउ जोन्स में, तो साथ ही साथ हमारी मार्केट्स भी नीचे तो जाने ही वाली थी। तो यहाँ पर बियरिश संकेत मिला, उसके बाद वापस बुलिश संकेत मिला, उसके बाद फिर से एक बार हमें यहाँ पर न्यूट्रल संकेत मिला, उसके बाद यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग के बावजूद यहाँ पर Nifty 50 संभलता हुआ नजर आया था और यहाँ पर एक सिग्नल मिला कि अब यहाँ पर वापस रिकवरी देखने को मिल सकती है। और आप देख सकते हैं फिलहाल अपने 20 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर Nifty 50 ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि वापस ये जो इंडेक्स लेवल है यह हमें बुलिश होता हुआ नजर आ रहा है, या फिर हम कह सकते हैं अपने सपोर्ट प्राइसेस को यहाँ पर हैंडल करता हुआ भी नजर आ रहा है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 56.46। अब देख पाएंगे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वीकनेस हो चुकी थी, 50 के भी नीचे चला गया था आरएसआई का नंबर, लेकिन यहाँ पर रिकवरी देखने को मिल रही है और 56 के आसपास हमें आरएसआई का नंबर पहुंचता हुआ नजर आता है। अगर बात करें इसके एमएसीडी के बारे में तो आप देख पाएंगे एमएसीडी में जो सिचुएशन देखने को मिल रही है, यहाँ पर एमएसीडी में बुलिश क्रॉसओवर नहीं, यहाँ पर बियरिश क्रॉसओवर चलता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन ऐसी सिचुएशन बन रही है कि यहाँ पर बुलिश क्रॉसओवर भी हो सकता है, क्योंकि पिछले दो दिनों से जो हिस्टोग्राम बन रहे हैं ग्रीन बन रहे हैं और एक दूसरे से छोटे बन रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसी सिचुएशन है कि अगर ऐसी ही कंटिन्यू रहती है सिचुएशन तो यहाँ पर बुलिश क्रॉसओवर भी देखने को मिल सकता है। अगर बात करें यहाँ पर बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के नीचे के भाग में बहुत समय के बाद यहाँ पर Nifty 50 आता हुआ नजर आया था ना, नहीं तो आप देख पाएंगे काफ़ी समय से मीडियन के ऊपर ही ये ट्रेड करता था और उसी के ऊपर यहाँ पर रहने की कोशिश करता था, लेकिन काफ़ी समय के बाद यहाँ पर Nifty 50 अपने मीडियन के नीचे आया था, थोड़ा सा करेक्शन हमें वहाँ पर देखने को मिला था। अगर बात करें यहाँ पर करंट सिचुएशन के बारे में तो लोअर बैंड के आसपास Nifty 50 ने सपोर्ट लिया और थोड़ी सी तेज़ी भी दिखाई है। फिलहाल Nifty 50 का लोअर बैंड है 11,221 का लेवल, मीडियन जो है वो है 11,400।
के आसपास का लेवल, अपर बैंड है 11,632 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 11,354 के आसपास का लेवल, जिससे ऊपर ही यहाँ पर Nifty 50 ट्रेड कर रहा है। सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 10,915 का सपोर्ट दिखाई देता है, उससे भी नीचे जाए तो 10,442 का लेवल भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ऊपर के रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो 11,827 का रेजिस्टेंस है। ये बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस हमें फेस करना पड़ेगा क्योंकि जो रिकवरी हुई है उसके बाद यही level as a resistance face करना पड़ा है और उसी के बाद हमें भारी गिरावट stock market में देखने को मिल रही थी। और भी ऊपर जाए तो यहाँ पर 12,266 का लेवल भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन उससे पहले जो ये 11,800 का लेवल है और 12,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसे भी यहाँ पर Nifty 50 को क्रॉस करना पड़ेगा और उसी के बाद हमें यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर वीकली व्यू भी देख लेते हैं, जहाँ पर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करेगा। तो आप देख पाएंगे जो पिछले वीक की कैंडल बनती हुई नजर आ रही थी, यहाँ पर एक बियरिश एनगल्फिंग कैंडल थी, काफ़ी ज़्यादा बियरिश संकेत कहा जाता है इसे। यहाँ पर जो कैंडल उसके भी पिछले हफ्ते थी, यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल थी, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव कैंडल थी, लेकिन उसके बाद जो हमें पिछले हफ्ते की कैंडल बनी एक रेड कैंडल बनती हुई नजर आई थी और जो उसके पहले की जो कैंडल है उसको पूरी तरह खा गई थी, यानी कि एनगल्फ कर दी थी। तो यहाँ पर बियरिश एनगल्फिंग कैंडल इसे कहा जाता है। अगर आप कैंडल स्टिक पैटर्न्स को समझना चाहते हैं तो यहाँ पर Technical Analysis की प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव संकेत मिल रहा था, लेकिन यहाँ पर संकेत यहाँ पर मिल रहा था नेगेटिव का, लेकिन हो गया है पॉजिटिव। यहाँ पर इस वीक की जो कैंडल बनती हुई नजर आ रही है एक हैमर के टाइप की है, यानी कि ओपनिंग हुई उसके बाद काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली और वो गिरावट कवर हो गई और ओपनिंग के भी ऊपर ही हमें यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली है। तो हम इसे कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव कैंडल हमें यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है। अगर बात करें यहाँ पर इसके मंथली व्यू के बारे में, हालांकि फिलहाल अभी तक मंथ खत्म नहीं हुआ है, तो आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट कम होती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर जो बॉडी बनती हुई नजर आ रही है वो भी काफ़ी छोटी हो चुकी है, हालांकि अभी भी काफ़ी ज़्यादा समय यहाँ पर बाकी है, तो हम यहाँ पर कोई भी एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर डिटेल एनालिसिस नहीं कर पाएंगे क्योंकि अभी भी दो हफ्ते बाकी है, दो ट्रेडिंग वीक बाकी है, कुछ भी हो सकता है। एक दिन में मार्केट इतना गिर सकता है, तो अभी तो दो ट्रेडिंग वीक बाकी है, उसमें तो काफ़ी कुछ यहाँ पर हो सकता है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिचुएशन है, क्या होने वाला है ये तो आगे आने वाले समय में ही हमें पता चलने वाला है। तो ऐसे में investors को क्या करना चाहिए, जिन्होंने अच्छे शेयर्स नीचे के प्राइस पर लेकर रखे हैं वो कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने फंडामेंटली वीक शेयर्स में इन्वेस्ट किया है और अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो निकल जाएंगे तो ही बेहतर रहेगा। बाकी आपकी मर्जी है, क्योंकि मेरा मानना है कि लिक्विडिटी मार्केट में बहुत ही ज़्यादा दिखाई दे रही है। यहाँ पर लिक्विडिटी सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के द्वारा, यहाँ पर फेडरल रिजर्व के द्वारा, आरबीआई के द्वारा ही नहीं, यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर भी काफ़ी ज़्यादा कूद चुके हैं। आपको पता होना चाहिए यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर ने कई ज़्यादा हमें लॉकडाउन में रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पर अकाउंट्स हमें डीमैट अकाउंट्स ओपन होते हुए नजर आ रहे हैं, तो उसकी वजह से भी लिक्विडिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर संभलने की थोड़ी सी ज़रूरत है, यहाँ पर थोड़ा सा अलर्ट हो जाने की ज़रूरत है। यहाँ पर अगर आपके पास फंडामेंटली वीक शेयर है तो उसमें से निकल जाएंगे तो ही बेहतर रहेगा। और अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करवाना चाहते हो तो हम आपको ये सारी डिटेल्स बता देंगे। और अगर आप अपना Portfolio रिव्यू करवाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, उसका प्रोसीजर आपको पता चल जाएगा।
तो यहाँ पर जो ओवरऑल सिचुएशन हमें बनती हुई नजर आ रही है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर संभलने वाली सिचुएशन है, क्योंकि मार्केट ओवर वैल्यूड चल रहा है। साथ ही साथ यूएस के इलेक्शन जैसे जैसे नज़दीक आएंगे वैसे ही वॉलेटिलिटी बढ़ती जाएगी। और यहाँ पर सितंबर 28 को बैंक के रिलेटेड क्या यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट डिसीजन लेता है, यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट पर क्या यहाँ पर होने वाला है उसके बारे में भी बातचीत होगी। सितंबर 28 को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट डिसीजन लेगा, क्या होता है, एनपीएस डिक्लेयर करने देंगे या नहीं करने देंगे, क्योंकि फिलहाल की सिचुएशन तो ऐसी है कि सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि जब तक हम ऑर्डर नहीं देते आप लोगों को यहाँ पर एनपीएस डिक्लेयर नहीं करना है। तो यहाँ पर आपको पता ही नहीं चलेगा कि कौन सी बैंक यहाँ पर ज़्यादा परेशानी में है, कौन सी बैंक को ज़्यादा एनपीएस फेस करने पड़ेंगे। तो ये सारी सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा गंभीर रहने वाली है और आगे आने वाले दिनों में और भी वॉलेटिलिटी बढ़ती हुई जाएगी। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का तो डिसीजन है ही, लेकिन यहाँ पर इंटरनेशनल मार्केट्स में यहाँ पर हमें क्रूड ऑयल थोड़ा वीक होता हुआ नजर आ रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर यूएस के इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिस पर हमें ध्यान केंद्रित करना चाहिए। यहाँ पर अच्छे stocks में बने रहेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं फिर से कह रहा हूँ, यहाँ पर आप फंडामेंटली वीक stocks में तो निकल जाएंगे तो ही बेहतर रहेगा। और यहाँ पर सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो जैसे कि 11,100 का सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है फिलहाल के लिए। और यहाँ पर रेजिस्टेंस की बात करें तो 11,800 का रेजिस्टेंस हमें यहाँ पर स्ट्रांगली रेजिस्टेंस की तरह फेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ओवरऑल सिचुएशन यही बनकर आती है कि फिलहाल संभलने की जरूरत है, स्टॉक स्पेसिफिक होने की जरूरत है। अच्छे stocks को अच्छे प्राइस पर बाय करने में डरना नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो भागे हुए stocks हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा ऑलरेडी रनअप कर चुके हैं, जो कि यहाँ पर फंडामेंटली वीक है उसके बावजूद रनअप कर चुके हैं, वहाँ पर थोड़ा सा संभलने की जरूरत है। लेकिन अगर आपको अच्छे stocks, fundamentally स्ट्रॉन्ग स्टॉक अच्छे प्राइस पर मिलते हैं तो वहाँ पर आपको जरूर बाय ऑन डिप्स करना चाहिए और हम आपको रेगुलरली stocks भी रिकमेंड करते रहते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.